बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, ये इंटरव्यू के हवाले से तीसरी वीडियो है। पहले भी इंटरव्यू के हवाले से दो वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने इंटरव्यू के क्वेश्चंस आप लोगों से शेयर किए थे। ये वो क्वेश्चन है जो पहले कांस्टेबल के इंटरव्यू में पूछे गए हैं। तो अभी रिसेंटली जितनी भी भर्तियाँ हुई हैं उसमें जो इंटरव्यू में क्वेश्चंस पूछे गए थे तो ये वो क्वेश्चंस हैं। तो पहले दो वीडियो आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, ये तीसरी वीडियो है। तो इंटरव्यू में सबसे मेन चीज़ आपका कॉन्फिडेंस देखा जाता है, आपकी पर्सनैलिटी देखी जाती है, आपकी बॉडी लैंग्वेज देखी जाती है। तो जब आप लोग इंटरव्यू देंगे तो अपने आप को बिल्कुल रिलैक्स रखना, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वो लोग आपको खाएंगे नहीं। तो वो जो सवाल पूछें बिल्कुल रिलैक्स होकर उसके जवाब देने हैं। तो Police Constable का इंटरव्यू इतना मुश्किल नहीं होता, तो ये जहन में रखना। ज़्यादातर सवाल आप लोगों के अपने बारे में पूछे जाते हैं कि आपका नाम क्या है, आप क्या करते हैं, या फिर इसके अलावा अगर जनरल नॉलेज के सवाल पूछे जाएँ तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार सवाल पूछे जाते हैं, इससे ज़्यादा पूछे नहीं जाते। तो इंटरव्यू को इतना अपने सर पे हावी ना करें। तो बस आप लोग अपनी तरफ से मेहनत करें, बाकी अल्लाह पाक ने आपके नसीब में लिखा होगा तो आपको ज़रूर मिलेगा। तो आप लोग अपनी तरफ से मेहनत करें बस। इसके अलावा सबसे बड़ा इशू ये है कि कैंडिडेट ज़्यादा हैं और सीट्स कम हैं, तो इस बात की सबको टेंशन है। तो जिसके नसीब में होगी इंशाअल्लाह उसको मिलेगी, और जो मेहनत करेगा अल्लाह पाक उसका अजर उसको देगा। बाकी जो सवाल होंगे वो आपकी पर्सनल इन्फो होगी, जैसे आप लोगों का बायोडाटा, मतलब आपका नाम पूछ लेंगे, आपकी वल्दियत पूछ लेंगे, आप क्या करते हैं, आपकी तालीम कितनी है, वालिद साहब क्या करते हैं, तो ये सवाल पूछेंगे। इसके अलावा जनरल नॉलेज के सवाल या कोई भी इधर उधर का सवाल वो तकरीबन दो या तीन करेंगे या तीन से चार करेंगे, इससे ज़्यादा सवाल नहीं करेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि एक भी सवाल ना करें, आपका नाम पूछें, आप क्या करते हैं, सिर्फ आपके बारे में पूछें। तो दोस्तों, लास्ट वीडियो में जो मैंने आपसे सवाल शेयर किए थे पहले उसके आंसर दे देता हूँ, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपसे शेयर करूँगा। तो सबसे पहले जो सवाल मैंने पूछा था वो पुलिस स्टैंड फॉर पूछा था कि पुलिस स्टैंड फॉर क्या है। तो काफ़ी लोगों ने कमेंट में जो जवाब दिया है वो गूगल पे सर्च करके दिया है। पुलिस का मतलब जो है उन्होंने गूगल से देख के बताया है। तो गूगल से जिन कैंडिडेट से बताया है उन्होंने ये जवाब दिया है पुलिस स्टैंड फॉर का public officer for legal investigation and criminal emergencies. इसके अलावा कुछ कैंडिडेट्स ने अलग जवाब दिए। तो ज़्यादातर कैंडिडेट ने गूगल पे सर्च करके जवाब दिया है। तो जो पुलिस का स्टैंड फॉर जो पाकिस्तान में जो चलता है, जो कराची में जो चलता है, वो आपसे शेयर कर रहा हूँ। पुलिस स्टैंड फॉर में सबसे पहला लफ्ज़ है पी, पी से आता है पोलाइट, इसके बाद ओ आता है, ओ से आता है ओबीडिएंट, इसके बाद है एल, एल से आता है लॉयल, इसके बाद आई है, आई से आता है इंटेलिजेंट, इसके बाद सी है, सी से आता है करेजियस, और लास्ट है ई, ई से आता है एफिशिएंट। तो पुलिस स्टैंड फॉर बनता है polite, obedient, loyal, intelligent, courageous and efficient. तो यहाँ पे ये इसका मतलब बताया जाता है। इसके बाद दूसरा जो सवाल पूछा था, पंजाब का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो पंजाब का सबसे बड़ा जो शहर है वो लाहौर है। इसके बाद नंबर थर्ड सवाल है पाकिस्तान का सबसे गर्म इलाका। तो पाकिस्तान का सबसे गर्म जो इलाका है वो जैकबाबाद है। इसके बाद नंबर फोर क्वेश्चन था पाकिस्तान का सबसे ठंडा इलाका। तो पाकिस्तान का सबसे ठंडा इलाका जो है वो सकरदू है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था, पाकिस्तान के बानी कौन है? पाकिस्तान के बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैं। इसके बाद नंबर सिक्स क्वेश्चन था, अरकान इस्लाम कितने हैं और उनके नाम बताएं। अरकान इस्लाम टोटल पाँच हैं, जिसमें फ़र्स्ट है कलमा शहादत, सेकंड है नमाज, थर्ड है ज़कात, नंबर फोर है रोज़ा और नंबर फाइव है हज। तो ये पांच अरकान इस्लाम हैं और इनके नाम हैं। तो इसको आगे पीछे तरतीब नहीं देनी, इसी तरतीब से बताना है जिस तरह मैंने आपको बताया है। अगर आपसे वो पूछ ले कि तीसरा अरकान इस्लाम कौन सा है तो आप लोगों ने बताना है ज़कात। इसी तरह चौथा पूछ ले तो रोज़ा। तो इसी तरतीब से आप लोगों ने बताना है कि पहला कलमा शहादत है, दूसरा नमाज है, तीसरा ज़कात है, नंबर फोर रोज़ा है और नंबर फिफ्थ जो है हज है। इसके बाद नंबर सेवन क्वेश्चन था, Pakistan one day cricket world cup कौन से सन में जीता था? तो पाकिस्तान क्रिकेट वनडे का जो वर्ल्ड कप है वो 1992 में जीता, उन्नीस सौ बानवे में। नंबर एट क्वेश्चन था, दादू कौन से सूबे में आता है? दादू सूबे सिंध में आता है। इसके बाद नंबर नाइन क्वेश्चन था, सिंध के टोटल अजला कितने हैं? सिंध के टोटल अजला तीस हैं। इसके बाद नंबर टेन क्वेश्चन था, दुनिया का सबसे बड़ा समंदर कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा समंदर पैसिफिक ओशियन है, जिसको बहरा काहिल कहते हैं। तो ये दस सवाल थे जो आपसे लास्ट वीडियो में शेयर किए थे और उनके जवाबात हैं। तो दोस्तों इसके अलावा आप लोगों ने पाकिस्तान की कौमी सब्ज़ी, पाकिस्तान का कौमी फल, पाकिस्तान की करेंसी क्या है, पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है, पाकिस्तान का कौमी मशरूब कौन सा है, पाकिस्तान का कौमी खेल कौन सा है, पाकिस्तान का कौमी परिंदा कौन सा है, तो इनके बारे में भी आप लोगों ने इल्म रखना है। इसके अलावा पाकिस्तान का लिबास क्या है, तो ये चीज़ें भी आप लोगों ने याद रखनी है। तो ये चीज़ें बहुत आसान हैं, तो एक दफ़ा आप लोग नज़र भी मारेंगे तो आप लोग को याद हो जाएगी। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है सीपीओ में कौन सा अफसर होता है या बैठता है। जो कराची में सीपीओ है, सेंट्रल पुलिस ऑफिस, तो वहाँ पे कौन सा अफसर होता है, कौन सा अफसर बैठता है, बड़ा अफसर, तो आप लोगों ने इसका जवाब देना है। इसके बाद नंबर टू क्वेश्चन है, सिंध के आईजी का नाम क्या है? तो आप लोगों का जब इंटरव्यू होगा तो उस वक्त मौजूदा जो आईजी होगा आप लोगों ने उसका नाम लिखना है। फ़िलहाल जो अभी आईजी है तो आप लोगों ने उसका जवाब देना है। इसके बाद नंबर थर्ड क्वेश्चन है, पाकिस्तान के पड़ोसी ममालिक के नाम बताइए। इसके बाद नंबर फोर क्वेश्चन है, कराची के कितने डिस्ट्रिक्ट हैं और उनके नाम बताएं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वज़ू के फ़राइज़ कितने हैं और गुसल के फ़राइज़ कितने हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच इस्लामी ममालिक के नाम बताइए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान के सबसे पुराने जंगल का नाम बताइए। ये जो सवाल है ये एक ही दफ़ा पूछा गया था इंटरव्यू में, उसके बाद दोबारा नहीं पूछा गया, लेकिन फिर भी आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। पाकिस्तान के सबसे पुराने जंगल का नाम बताइए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस का क्या काम होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसएचओ की फुल फॉर्म क्या है। जो थाने में एसएचओ होते हैं उसकी फुल फॉर्म क्या है, यानी उसकी एब्रीवेशन बतानी है, एसएचओ स्टैंड फॉर क्या आता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान में यौम शहदाए पुलिस किस दिन मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल पुलिस एकेडमी पाकिस्तान के किस शहर में वाक़ है।
तो दोस्तों ये कुछ सवाल हैं जो आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, ये भी इंटरव्यू में पूछे गए हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में वो सवाल आपसे शेयर करूंगा जो मेरी अपनी राय होगी। बाकी ये जो सवाल अभी आप लोगों के साथ शेयर किए हैं दो पहले वीडियो में और इस वीडियो में, ये क्वेश्चन जो हैं पहले पूछे जा चुके हैं। तो मुझे इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है कि इन सवालों में से ही आपसे कोई सवाल पूछे जाएंगे। बाकी करंट अफेयर्स के हवाले से या कोई भी एक्स्ट्रा जो सवाल है उसके हवाले से नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। अल्लाह पाक आप सबको कामयाब करे, अपना बहुत ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।